चालू सीजन में खरीब फसलों के रिकार्ड उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा है खास करकी चावल का चावल का उत्पादन 1044 लाख टन से बढ़कर इस बार 1070 लाख टन पर पहुँचने का अनुमान लगाया जा रहा है आपको बता दें कि 2021 में 45 फीजदी ग्लोबल चावल एक्सपोर्ट भारत से हुआ है वहीं खरीफ तिलन के उत्पादन में कमी का अनुमान है जबकि ओल सीट उत्पादन घटकर 234 लाख टन संभव है आपको बता दें कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा खादय तेर आया तक देश है उसी के साथ साथ खरीफ में दाल, चीनी और कॉटन का उत्पादन भी बढ़ने का अनुमान लगाया गया है वी रिपोर्ट, माकेट टाइम्स, टीवी